Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए mrs bectors food ipo. जरा देखिए इसको, अगर आपको इस IPO में अप्लाई करना है तो लास्ट डेट कल की डेट यानी कि 17 दिसंबर की लास्ट डेट है। जैसे कि मैं आपको हमेशा कहता हूं, शेयर मार्केट में जल्दबाजी नहीं, तसल्ली से काम लीजिए। और IPO भी शेयर मार्केट का एक हिस्सा है, बल्कि ये मान के चलिए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। यहाँ पे ये स्टॉक प्राइमरी मार्केट से सेकेंडरी मार्केट में जाने के लिए तैयार है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के थ्रू। अब mrs bectors ipo, इसके बारे में हम ऑलरेडी दो वीडियोस में बात कर चुके हैं, डिटेल में हमने बात करी थी। यहाँ पे भाई ये छोटा ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज है, ये मान के चलिए भाई बिस्किट्स की दुनिया का bourbon के बिस्किट आपने जरूर खाए होंगे, तो IPO को भी जरूर देखें। और सिंपल सी बात है, जब भी हम मार्केट में उतरते हैं तो मिनिमम रिस्क के साथ उतरने के लिए आपको और हम खुद मिनिमम रिस्क के साथ, और रिस्क मैनेजमेंट हमारी टॉप की प्रायोरिटी होती है और लर्निंग हमारी टॉप की प्रायोरिटी है, तो सेकेंडरी है। तो अप्लाई करना है या नहीं करना है, अब दो दिन आज यानी कि 16 और कल पंद्रह, फिफ्टींथ और सिक्सटींथ दिसंबर जा चुके हैं। कैसा लोगों का रिएक्शन इसके ऊपर रहा है उसको समझने की कोशिश करते हैं। क्या ये भी बर्गर किंग की तरह डबल हो जाएगा लिस्टिंग पे? भाई बर्गर किंग तो लिस्टिंग पे तो डबल हुआ, उसके बाद तो रुकने का नाम नहीं ले रहा। पिछले तीन दिनों से लिस्टिंग और उसके बाद के दोनों दिनों में धमाल मचा के रखा हुआ है, तो कहीं ये अपॉर्चुनिटी मिस ना हो जाए। जरा देखिए बर्गर बर्गर किंग एक सौ छह सात से स्टार्ट होता होता फर्स्ट डे का अपर सर्किट, सेकंड डे का अपर सर्किट और थर्ड डे, मतलब लगातार तीन दिन अपर सर्किट बर्गर किंग में लगे हैं, लगातार तीन दिन। मतलब साठ रुपए पे ये लोगों को मिला था और सीधे 194 के लेवल पे चला गया। ये IPO की कहानी। अब आप सोच रहे होंगे यार अप्लाई करें या नहीं करें, तो अप्लाई करना या नहीं करना वो आपको अब पता चल जाएगा। देखिए जो हमारा क्राइटेरिया तीन दिन के लास्ट डे का होता है दो बजे का, इस IPO ने उसको दो दिन में ही पार कर लिया है। हम कहते हैं आठ से दस गुना एटलीस्ट सब्सक्राइब हो जाए लास्ट डे दो बजे तक, तो लिस्टिंग गेन के चांसेस नब्बे पचानवे परसेंट से ऊपर हो जाते हैं। तो यहां पे तो इसने दो दिन के अंदर ये काम, ये टारगेट पूरा कर लिया, तो मतलब ये हो रहा है ओवर सब्सक्राइब और यहां पे होने वाली है बम्पर सब्सक्रिप्शन के साथ साथ बम्पर लिस्टिंग गेन। अब देखिए क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर, इवन मैं ये कहूंगा इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म में खरीदने वाले बहुत लोग होंगे क्योंकि इसके फंडामेंटल्स अच्छे हैं और क्यूआईबी ऑलरेडी साढ़े चार गुना से ज्यादा सब्सक्राइब हो गया, एनआईआई आठ गुना सब्सक्राइब हो गया, रिटेल सोलह गुना सब्सक्राइब हुआ है।
एम्प्लॉय रिजर्व्ड भी एक कैटेगरी है, वो तीस गुना सब्सक्राइब हुई है। मतलब इस कंपनी के खुद के एम्प्लॉय इतने जबरदस्त तरीके से इसको सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो मान के चलिए कल लास्ट डेट में बारह बजे के बाद मारते हैं ये दोनों सेक्टर्स एंट्री। तो जब ये दोनों एरियाज एंट्री मारते हैं तो ये जो आपको ग्यारह गुना सब्सक्राइब दिखे, दिख रहा है ना, ये एक सौ ग्यारह गुना हो जाएगा देखिए, बल्कि इससे कहीं ज्यादा ही देखने को मिलेगा IPO. अब आपके मन में अगर अभी भी क्वेश्चन है कि अप्लाई करना है या नहीं करना है, और कल की डेट भाई अब तो हमारा दो पीएम वाला क्राइटेरिया भी खत्म हो चुका है, आज ही के दिन इसने उसको पूरा कर लिया, तो कल की डेट में आप कभी भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। मुझे लगता है अगर मैं इसको अप्लाई करना चाहूं तो भाई मेरा तो क्राइटेरिया, बेसिक क्राइटेरिया वो फुलफिल इसने कर दिया है, तो अब मैं एप्लीकेशन के लिए रेडी हो चुका है। ऑल्दो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर भी ये है, स्ट्रॉन्ग IPO है, तो बहुत सारे लोग इसमें नजरें गड़ा के बैठे हुए हैं। तो IPO का टोटल सब्सक्रिप्शन आपने देख लिया, लेकिन एक बात और मैं आपको बता दूं, अगर कल आपको अप्लाई करना है तो भैया वन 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 की स्ट्रेटजी कभी ना भूलें, ये बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटजी है एक, क्योंकि आपको पता है आपको IPO में तब अप्लाई करते हो जब आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल चुकी है, भाई ओवर सब्सक्राइब ये होने जा रहा है, तो क्यों ज्यादा लॉट में पैसे ब्लॉक करने हैं। एक लॉट एक demat account, PAN card unique होता है, इसको याद रखें, यूनिक होता है पैन कार्ड, इसीलिए इसको उसी हिसाब से आपको मैनेज करना है, यानी कि एक पैन कार्ड से एक ही लॉट तो ज्यादा बेटर, ज्यादा पैसा ब्लॉक करने का फायदा नहीं मैं कहूंगा। अब ये देखिए, ये ओवरऑल सिचुएशन आपकी इसने, आपने इसकी देखी। अब चाहे एनएसई पे हो चाहे बीएसई पे हो, मैंने आपको टोटल चीजें यहाँ पे बताई। एम्प्लॉय रिजर्व के लिए कितने शेयर्स हैं, अट्ठारह हजार, कितनी एप्लीकेशन आ चुकी है। अब जिस कंपनी के एम्प्लॉय उस IPO में अप्लाई करने के लिए भर भर के यहाँ पे सब्सक्रिप्शन दे रहे हैं, बल्कि सबसे ज्यादा एम्प्लॉयज को ही और कंपनी के मैनेजमेंट को ही कंपनी के बारे में पता होता है, तो वहां वो लोग इतने भर भर के इसमें अप्लाई कर रहे हैं, तो जरा सोचिए। लेकिन एक गलती जो रिटेल निवेशक अभी भी कर रहा है, जनरली ऐसे रिटेल निवेशक मुझे हमेशा दिखता है, रिटेल निवेशक ये गलती करते हैं, आपको ये गलती नहीं करनी है, अदरवाइज आपको IPO अलॉटमेंट के चांसेस खत्म हो जाते हैं। यहाँ पे प्राइस बिडिंग आप देखिए, यहाँ पे रिटेल निवेशकों ने एक करोड़ अट्ठाईस लाख शेयर्स के लिए प्राइस की बिडिंग कर रखी है, बल्कि कट ऑफ वाले साढ़े चार, एक करोड़ अट्ठाईस लाख है, देखिए चार करोड़ अट्ठावन लाख के लिए यहाँ पे कट ऑफ वाले हैं। आप इसमें देख पा रहे हो कि प्राइस बिडिंग फिर भी लोगों ने कर रखी है, मतलब जब आपको पता है ओवर सब्सक्राइब हो रहा है उसके बावजूद अगर आप प्राइस की बिडिंग करोगे तो ये फिर आपको IPO मिलने के चांसेस को बिल्कुल खत्म कर रहा है और जीरो की तरफ लेके जा रहा है। याद रखें, IPO में जब भी आपको दिख रहा है, क्योंकि आप जब लास्ट डे अप्लाई करते हो, सारी चीजें देख समझ के अप्लाई करते हो, तब तो आपको पता ही है ये ओवर सब्सक्राइब होने जा रहा है। ओवर सब्सक्राइब होने का मतलब ही है कि अब जो कट ऑफ प्राइस है उससे कम में तो आपको मिलेगा नहीं, तो प्राइस भी क्यों कर रहे हो, सीधे कट ऑफ को चेक करो, काम खत्म, सीधे ईजी रखो भाई कैलकुलेशन अपनी, मैं कहूंगा। और ओवरऑल चीजें आपने देखी तो हमने यहाँ पे जो चीजों को समझा। और दूसरा नेट बैंकिंग, यूपीआई, यूपीआई में बहुत लोगों को इश्यू आता है, तो ऐसा कई बार, मतलब बहुत लोगों को मैं कहूँगा इतना परसेंटेज वो नहीं है, बट फिर भी कई लोगों का पैसा जो है वो आ, ब्लॉक हो जाता है, मतलब ब्लॉक इन द सेंस उनके पास रिफंड नहीं आ पाता टाइम पे, फिर वो फॉलो अप करते हैं, फिर उसके बाद आ जरूर जाता है, बट हाँ ये पैसे का इशू यहाँ पे देखने को मिला। अब मिसेस बैक्टर को अगर आप देखें एक बार IPO को, ऑलरेडी मैं आपको आई बटन पे ऊपर बाकी डिटेल्स आपके साथ शेयर ऑलरेडी कर चुका हूं, उनको आप देख सकते हो। लेकिन उसके अलावा फंडामेंटली स्ट्रांग ये IPO है। लेकिन उसके अलावा अगर मैं बात करूं डेट्स की बात कर, लास्ट डेट है IPO की दिसंबर 17, याद रखें। और आपका डिटेल IPO का मैं आपका अलॉटमेंट हुआ नहीं हुआ या फिर रिफंड, वो दिसंबर 23, यानी कि 6 दिन आपके कुल ब्लॉक होंगे, क्योंकि कल 17 को आप ब्लॉक करोगे पैसा, 18, 19, 20, 21, 22 और 23 को आपको रिफंड हो जाएगा। तो 6 डेज का ये ब्लॉकिंग पीरियड है। अगर आपको यहाँ पे आपका पैसा कट जाता है, डिडक्ट हो जाता है, क्योंकि अमाउंट ब्लॉक होता है, अगर डिडक्ट हो जाता है आपका अमाउंट तो आपके लिए खुशखबरी है और आपको IPO मिल गया, ये सोच लेना। और अगर आप यहाँ पे अप्लाई करने की, कई लोगों को अगर बर्गर किंग नहीं मिला और भी राउट मोबाइल नहीं मिला, हैप्पीएस्ट माइंड नहीं मिला, लेकिन वो लोग अभी डिमोटिवेट होकर सोचेंगे अप्लाई नहीं करना है। मैं आपको फिर से बता दूं, अगर आप ये सोच रहे हो कि भाई डिमोटिवेट होके कि भाई हमें अप्लाई नहीं करना, किस्मत ही अच्छी नहीं है, नहीं मिलता IPO, तो याद रखें इस चीज को, हमारे पास कमेंट के थ्रू इतने लोगों की डिटेल्स आती है जिसमें इस बार बर्गर किंग में भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने कहा भाई पिछले नहीं मिले लेकिन एक ही मिल गया। सोचिए जरा, एक IPO बर्गर किंग का उनको मिला साठ रुपए के रेट पे और आज कितना है एक सौ नब्बे का रेट, यानी कि दस दिन दो हफ्ते के अंदर उनका साठ रुपए कितने हो गया, एक सौ तीस रुपए का उनको प्रॉफिट हो गया। अब आप लगा लो हिसाब किताब, कितना प्रॉफिट, तीन गुना से भी ज्यादा, तो पंद्रह हजार रुपए उनके पैंतालीस से पचास हजार रुपए में कन्वर्ट हो चुके हैं। कितना, कुछ भी महीना भी नहीं बीता है उस चीज को। दिसंबर में स्टार्टिंग के टाइम पे उन्होंने तीन तारीख को लास्ट डेट उसकी थी और आज की डेट में सोलह तेरह दिन के अंदर, जरा सोचिए इस चीज को समझिए। तो कहीं ना कहीं आपको कुछ नहीं करना, इमोशनली अटैच नहीं होना है, बस दो मिनट निकालने हैं अपने समय के। जो टाइम मान लीजिए आप चाय पीते थे और कल तो बल्कि आज तो आपको चीजें देखनी भी नहीं है, बल बट फिर भी कल की डेट में हम रेगुलर बेसिस पे आपको 12 बजे के बाद अपडेट करते रहते कि कितना सब्सक्राइब हो गया था। उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे सारी चीजें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको लिंक्स दिए हैं, सब कुछ बताया जाता है कि भाई कैसे आपको चीजें देखनी है, समझनी है। और फिलहाल मैं आपको और डिटेल अब क्या बताऊं, अभी आपने बर्गर किंग के IPO को देखा ही है और इसकी अगर डिटेल देखी जाए तो लिस्टिंग दिसंबर 28 की है। तो 28 दिसंबर की लिस्टिंग का मतलब 17 को लास्ट डेट, 28 की लिस्टिंग, 11 दिन तो कुल है। अगर आपका पैसा ब्लॉक भी होता है, आपको IPO अलॉट भी हो जाता है और आप बेचना चाहते हो तो भाई 28 को निकल सकते हो। ऑल्दो ये IPO लॉन्ग टर्म वाला IPO, ये ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज मान के चलो, इसको आप एक छोटा ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज में आपको कहूंगा, इसको मान के चलिए। तो आज के सब्सक्रिप्शन को देख लिया आपने, टोटल 11-12 गुना सब्सक्राइब हो चुका है। इंप्लॉइज ने खूब भर भर के पैसा लगाया। रिटेल निवेशक अभी तक 16 गुना है। ऑल्दो रिटेल निवेशक बहुत जल्दीबाजी करते हैं, बट यहाँ पे अभी तक 16 गुना है रिटेल निवेशक। चलिए ये अपडेट था IPO के बारे में। फिलहाल मैं अभी वाइंड अप करता हूँ वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इस तरीके से जो आईपीओज है, आईपीओज में अप्लाई जरूर किया कीजिए। साथ के साथ मैं कहूंगा टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको शेयर मार्केट में समझनी है तो भाई वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है रिटेल निवेशक के लिए। तो टेक्निकल एनालिसिस को सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन बटन पर क्लिक करके कोई लाखों की फीस नहीं है, जस्ट 59 की कॉस्ट ऐड कर रखी है ताकि सीरियस लोग उसको सीख पाए। And thank you, thank you for watching the video.